असलाम अलेकुम दोस्तों मैं हूँ अली आज इस लेसन में मैं आपको टाइम लाइन के बारे में बताना चाहता हूँ टाइम लाइन एक बहुत बड़ा टॉपिक है इस वजह से मैं इस पे दो वीडियो बनाऊंगा इस वीडियो में मैं आपको टाइम लाइन के basics के अबारे में बताना चाहता हूँ सबसे पहले मैं अपने वीडियो के settings के मताबिक एक composition बनाऊँगा अपने वीडियो को ड्रै करके इस button पे चोड़ दूँगा तो एक composition बनेगा same उसी settings से अब ये जो composition है ये इसी timeline को ही क्याते है मतलब आप इस composition में कुछ edit करना चाहते है तो आप उसे timeline में करेंगे अगर मैं इस timeline को बंद करूँ और इस composition को open करूँ double click करूँ तो ये आप देख सकते है कि timeline open हुआ है तो ये जो timeline है वो असल में इसी composition को ही कहते है अगर आपने किसी वीडियो को edit करना है आपने उसके लिए एक composition बनाना होता है मतलब editing करने के लिए आपके पास एक timeline होना चाहिए और timeline में काम करने के लिए आपके पास एक composition होना चाहिए तो आपने सबसे पहले एक composition बनाना है उसके बाद पिर आपने उसके time line में काम गंगा है हम लोग जभी किसी वीडियो पे कुछ apply करते हैं उसके setting को change करते हैं तो वो सब कुछ time line में होता है अगर मैं इस वीडियो के position को change करूँ बलके मैं पर control z प्रेस करके undo करता हूँ अब मैं P बटन प्रेस करके इस वीडियो के पुजीशन को ओपन करता हूँ अगर मैं इस वीडियो के पुजीशन को चेंज करने लगूँ तो यह आप देख सकते हैं कि टाइम लाइन में वैल्यू चेंज हो रहा है इसका मतलब यह हुआ कि हम लोग जो भी चेंज लाते हैं वो टाइम लाइन में होता है असर में इसी तरह कर मैं S प्रेस करके इसके स्केल को ओपन करूँ और इदर से मैं स्केल को चोटा करूँ तो यह आप देख सकते हैं कि टाइम लाइन में चेंज हो रहा है मैं रिसेट करूँगा राइट क्लिक करके रिसेट अभी स्केल मैंने सिर्फ रिसेट किया इसी तरह पुजीशन को भी रिसेट करूँगा पुजीशन ओपन करूँगा उसके बाद राइट क्लिक करके अगर आपको ये लिस्ट नजर नहीं आ रहा तो इदर राइट लेक करें लिस्ट में होगा रिसेट उस पे क्लिक करें या कंट्रोल जैट करूँगा अपने राइट अपने वीडियो पर राइट लेकरें ट्रांसफॉर्म और रिसेट तो जो भी सैटिंग है चेंजिज आया है इस वीडियो में उन्हें रिसेट करेंगा अगर मैं अपने वीडियो पर कोई एफेक्ट अप्लाई करूँ जैसे के यह बॉक्स ब्लर हो गया मैं इस पर अप्लाई करूँगा मैं अपने टाइम लाइन को तोड़ा बड़ा करूँगा ताके मुझे तोड़ा स्पेस में लेकाम करने के लिए यह आप देख सकते हैं कि मेरा एफेक्ट भी टाइम लाइन में एड़ हुआ है तो टाइम लाइन जो है वो इस सॉफ्ट्वेर का आफटर एफेक्ट का बहु कुर्ण लिए ने वो सारे सरे सैटिंग्स हैं जिनने आफ शेचान्ज कर सकते हैं मतलब ट्रांसफॉर्म अत्रांस्फॉरमैशं की सैटिंग्स हैं जिसमें आप पोजीशन स्केल रूटेशन या ऑपैसिटी वगरा चेंज कर सकते अपने वीडियो गा इसी तरह और यू है आप अपने आडियो लेवल को कम कर सकते हैं या ज्यादा कर सकते हैं अगर आप आडियो के वेव फ्रेम को वेव फार्म को ओपर करना चाहते हैं तो इसी तरह अगर आप अपने वीडियो में कोई मास्क बनाएंगे तो वह भी टाइम लाइन में एड होगा तो सब कुछ टाइ इनके बारे में आपको बताना चाहता हूँ सबसे पहले आता है एक आई का आइकन एक आंग बनावा है यह जो है यह visibility को show करता है अभी अगर मैं इसे अंचेक करूँ तो यह मेरा वीडियो invisible होगा यह आप देख तो इदर से हम लोग अपने वीडियो को visible या invisible कर सकते यह जो बटन है इससे हम अपने वीडियो के sound को अपने clip के sound को mute कर सकते तीसरे option को आपको मैं बताता हूँ सबसे पहले आपको यह जो log का sign है इसके बारे मैं बताना चाहता हूँ अब जब किसी वीडियो को log करेंगे तो आप उसके settings को change नहीं कर सकते हैं अभी मैं इसे select भी नहीं कर पा रहा हूँ अगर मैं इसके transformation में जाओं changes लाओ तो यह आप देख सकते हैं कि change नहीं कर सकता है क्योंकि मैंने इदर से log किया हूँ unlock कर वैसे अगर अब मैं इसमें कोई changes लाओ तो आ सकता है changes उपर आँगा तो reset पर क्लिक करूँगा reset होगे solo button जो है बलके मैं एक वो करता हूँ कुछ वीडियो इतर पैंकता हूँ अब कुछ इस तरह की cases भी है कि आप सिर्फ इन चारों में से सिर्फ एक वीडियो को देखना चाते है अगर ये solo का button ना होता तो आप इस तरह करते हैं बाकी तीन को invisible करते इतर से फिर आपको ये जो छोता वो है क्लिप है वो visible होता आपको visible मिलता अगर मैं ये वाला slack करूँ तो इस तरह करूँगा मतलब बाकी तीनों को मैं invisible करूँगा और सिर्फ उस clip को visible रखूँगा जो मैं चाहता हूँ अब जब हमारे पास ये solo का button है ये क्या करेगा ये सिर्फ एक clip को मतलब जिन clip को आप solo करते हैं अगर मैं दूसरे इदर से विडियो को visible करना चाहँ और बाकी और को invisible करना चाहँ तो मैं solo करूँगा इसे मैं इस तरह भी कर सकता हूँ कि बाकी तीन को इतर से manually invisible करूंगा ये तोड़ा सा slow process है काम वही दोनों का सेम है After Effects में जो layers है timeline के layers जो है वो बिलकुल Photoshop layers की तरह है मतलब जो सबसे उपर timeline में हुआ वो आपको इधर वीडियो में भी उपर ही दिखेगा अब ये जो video है ये timeline में उपर रखावा है इस वज़ा से ये उपर देख रहा है अगर मैं इसको नीचे ले जाओ दूसरे वीडियो की नीचे ले जाओ इसके लीचे ले जाओ तो मुझे इधर वीडियो में भी नीचे दिखेगा मैं इसे नीचे ले जाता हूँ आप देख सकते है कि वो जो उपर था वो नीचे गया है और जो नीचे था वो उपर आए तो timeline में आप जो भी जिस वीडियो को उपर रखेंगे वो उपर देखेगा तो order भी matter करता है timeline में इसके लावा हमारे पास modes है blending modes है जो हम लोग use कर सकते इन्हें photoshop में blending mode कहते है इदर compositing mode कहते है इसे कुछ लोग mixing भी कहते है जैसे कि multiply हो गया अगर आप दो वीडियो को multiply करना चाहते है add अगर करना चाहते है बहुत सा options है अब जब भी किसी दो clip में किसी दो clip को blend करना चाहते है composite करना चाहते है तो आप इनके different settings try करें आपको इन में से कोई न कोई जरूर पसंद आएगा और आपका काम आएगा अगर आपको ये जो mode है ये नजर नहीं आ रहा तो आप इस button पे click करें toggle switches तो ये आपका जो modes है compositing mode वो enable करेगा अभी ये जो है मैंने चार video HD videos डाला है इस वज़ा से तोड़ा slow हो रहा है और मैंने अगर एक compositing mode भी डाला है slow हो रहा है slow चल रहा है अगर मैं इसे play करूँ तो बहुत मतलब normal speed में नहीं चलेगा ये video मेरा आप अगर इसके video quality को तोड़ा कम रखेंगे तो ये मतलब तोड़ा सा fast चलेगा बैतर चलेगा video quality को आप इदर से कम कर सकते हैं ये जो list है resolution इदर से आप कम कर सकते हैं अभी full पे रखा है मैं इसे half पे रख रखता हूँ तो तोड़ा सा video quality किर जाएगा लेकिन तोड़ा सा fast प्ले होगा इसी तरह अगर मैं third पे रखो तो मजीद video quality किरेगा और fast प्ले होगा इस तरह ये जो है ये आप render करते वक्त इसे change कर सकते इस वज़े से इसका attention ना लेके concept video quality रखना है मतलब आप इसे जब render करने लगेंगे फिर आप इसे full पे रखे के उसके बाद render करें editing के दोरान आप इसे अपनी मर्जी से रख सकते हैं timeline में मैंने आपको पहले भी बताया कि video जो है वो frame से बना हुआ है अब के लो picture से बना हुआ है अभी यह जो video है यह इसमें एक एक second में 30 frame है अगर मैं zoom करूँ zoom का जो shot cut की है alt scroll जो middle scroll है माउस का जो scroll है wheel है उससे होता है alt प्रेस करें और बाउस का wheel स्क्रोल करें तो zoom होगा या आप अपने keyboard पे plus minus button भी प्रेस कर सकते है back space के पास है is equal to या underscore का button तो यह zoom होगा zoom out और zoom in मैं zoom in करूँगा अभी आपको दिखाऊँगा कि एक second में इस वीडियो में 30 frames है इधर से इधर तक एक second है तो मैं frame by frame जाता जाऊँगा और count करता जाऊँगा इस एक second तक next frame का button shortcut की page down है और previous frame का button page अब है आपके keyboard पे तो मैं page down पे click करूँगा एक दो तीन चार पांचे साथ आट नौ दस ग्यारा बारा तेरह चोदह पंदरह सोदह सफरह 18, 19, 20, 21, 24, 25, 25, 27, 28, 35, 35 यह आप देख सकते हैं कि जैसे ही मैंने 30 तक count किया यह जो मेरा time line का cursor है यह one second तक पहुंचा है तो इस video के एक second में 30 frame है इसी तरह एक second से दूसरे second तक 30 frame है तो 30-30 frame है इस video में अब हम लोग जो editing करते हैं वो timeline में करते हैं सबसे पहले मैं इन दोनों video को delete करूँगा किसी video के starting point को cut करने के लिए उसके start पर ले जाए click करें और track करें तो आप उस video को cut कर सकते हैं मैं नीचे बादे clip को invisible करता हूँ ताकि आपको फर्क देखे आप देख सकते हैं कि पहले बादे video को मैंने शुरू से cut किया हूए अगर मैं इसे बड़ा करना चाहूँ तो इस तरह कर सकता हूँ मतलब उसके start points पर click करें और drag करें यह जिदर आप रखेंगी आपका video अधर इसे start होगा अब यह जो cursor show हो रहा है यह किसी point पर नहीं रखा इसी वजह से मेरे viewport में कुछ नेज़ा नहीं आ रहा अगर मैं इस cursor को ले जाओ इदर तो यह आप देख सकते हैं कि इदर अभी कुछ आया है यह क्यों आया है क्योंकि इदर से मेरा video start होता है इसी तरह अगर मैं इस video को end से cut करना चाहूं तो मैं उसके end पर click करूंगा और drag करूंगा अब इसे जितना चोटा करना चाहे कर सकते हैं जितना trim करना चाहे कर सकते हैं अब यह जो video है यह इदर खत्म होगा इसी तरह हम लोग अपने दूसरे video को भी कर सकते हैं start पर click करूंगा drag करूंगा end पर click करूंगा और drag करूंगा इस तरह इस पहले वाले video को उस point पर रखूंगा जिस point पर दूसरा video खत्म होता है तो मैं इस तरह रखता हूं अच्छा अभी यह जो है अभी अगर हम लोग इस video को move करना चाहें तो यह free move है मतलब यह मैं गलती से किसी और point पर रख सकता हूं मतलब मैं अगर इसके दूसरे वाले video के end पर रखना चाहूं तो मैं गलती कर सकता हूं अगर मैं shift button प्रेस करूंगा अब मैं अपने माउस को इस point के गिर्ट जब ले जाओंगा तो मेरा जो clip है वो चिपकेगा दूसरे video के साथ snap होगा यह आप देख सकते हैं कि चिपा करा है इसी तरह start point पे भी अगर ले जाओ यह जंप करेगा उसी point पे इसी तरह अगर मैं cursor के पास भी ले जाओ cursor पे यह video चिपकेगा तो shift button प्रेस करके आप अपने video को precise position दे सकते हैं मतलब एक single frame का भी gap नहीं आएगा अगर आप shift button प्रेस करेंगे इसी तरह अगर मैं अपने cursor को ले जाओ और मैं चाहूं के मेरा video इदर से start हो तो मैं shift button प्रेस करूंगा और अपने video को दे जाओंगा तो मेरा video उस cursor पे चिपक जाएगा और पिर मेरा काम हो जाएगा इसी तरह अगर आप editing मतलब cut पी उस point पे करना चाहते किसी मखसूस point पे करना चाहते आप नहीं चाहते कि एक दो frame का gap हो या गलत हो मतलब precise चाहते तो आप उसके end point पे क्लिक करें shift button प्रेस करें तो ये भी चिपकेगा इस तरह अमीद करता हो कि आपको आपको आज का lesson समझ आया होगा अगर आपको कुछ समझ नहीं आया तो आप इस वीडियो की नीचे comment कर सकते हैं After Effects की मज़ी टिटोरियल देखने के लिए मेरे website पे विजिट कीजिए जो है mevilapt.com देखने के लिए शुक्रिया, अलाहाफेज